एक आदश के बच्चों का आज के इस वीडियो लेक्शेर में हर्दिक स्वागत आए जानते हैं उपभोगता सहकारी भंडार कंज्यूमर कॉबरेटिव स्टोर्स के भारे में देखे जब कुछ उपभोगता आपस में मिलकर किसी एक जगे पे कुछ माल खरिद कर पहले तो इ मातरण करते हैं तो यह उपभोगता दरसल एक सामोहिक पुणता साइकारी भंडार कहलते हैं यह सवैम्ही अपना भंडार चलाते हैं और प्रबंधन भी यही करते हैं ऐसा उन वेक्तियों के द्वारा जनरली किया जाता है जनके पास अस्धिक मात्रा में धन नहीं है और अपनी सीमित पुंजी को आपस में एकठा करके यह इस्टोर चलाते हैं बड़ी मत्रा में माल खरीदते हैं जिस कारण बीच के मधश्ट हट जाते हैं और यह सीधे निर्माताओं से क्रेय कर पाते हैं माल सस्ते दामों पर मिल जाता है और यही अच्छी गुडव पूंजी विक्तिकत रुप से लाई जाती है यह इस्टोर लोक्तांत्रिक से धन्तों का पालन करते हैं यानि कि हर सदस्य के पास एक वोट होता है और प्रतिक विक्ति को समान मात्रा में मत रखने का अवसर दिया जाता है बिना यह सोच एकि उसने कितना पूंजी कितनी वहाना होता है और आप शुरुबात कर सकते हैं दाइथ तो जितनी पूंजी का लगाते हैं वहां टकी Alone होता है लोगता प्रभंध की सिमाएं क्या हैं सबसे पहली बात आती है पहल की कमी उभुकता सहीकारी सेंग्ठन में लाब की आशा नहीं कि जाती है क्योंकि इनकी इस अपना कम क्योंद्श लाब कमाना होता ही नहीं है सदस ज़्यादा रूचि नहीं दिखाते प्रेणाई औrop पहल की इसी वजय से यहां कमी होती है एक तो धन की भी कमी है संग्ठन में जितने सदस से जुनते हैं कोश अकत्रित होता रहता है जितने सदस उतनी ही पूंझी होती है कम पूंझी होने के कारण व्यवसाय का विस्तार करने में बहुत कटनाई होती है व्यवसाय क्प्रसीक्शन की कमी रुभुकता सहकरी भंडार सतस्यों के द्वारा ही चला जाता है जो कि पेशेवर प्रबंधक नहीं होते हैं उनके पास व्यवसाय संचारन का नहीं होता है और इसी वज़े से बहुत बार ये अच्छे से उसका कुशलता से संचारे नहीं गर पाते पूंजी की कमी भी एक बड़ी समस्या आती है चलिए इसके बाद हम बढ़ते हैं सुपर बाजार की तरफ सुपर बाजार क्या होता है उपभोगता वस्तों की विविदता देखने का अवसर मिलता है यहां पर और यहां पर अधिकतर भोजन समगरी की वस्तों बड़े पैमाने पर फुटकर विकरी के लिए रखी जाती हैं देखने में ये विभागी भंडार के जैसे ही लगते हैं बड़े शेयरों में भोज पदार्थों को प्राप्त करने में कटनाई होती थी और वही इनके स्थाबना का प्रमुक कारण बना जहां भोगता स्वयम वस्तों को चुन सकते हैं मुख्य भोज पदार्थों के लिए इसको इस्थाबित किया गया था अब वहां पर विभन बगार की वस्तुमें भी खरीदी जा सकती ही जैसे कपड़े, दवाईयों, साबन वगएरा फिलाल खरीदारी की जाने वाले बाजारों के बीच में ही इन्हें इस्थाबित किया जाता है इनके अलग-अलग खाने स्टोर में बने होते हैं, जिनमें वस्तुमें होती हैं, जिन पर उनके मुलिवगरा लिखे होते हैं आप वहां से अपनी अवशक्ता की वस्तुम उपभगता के दोर पर उठाते हैं और अपनी ठोकरी में डाल लेते हैं फिर वह बास्केट आप काउंटर पे ले जाते हैं जहां पर वहां बेठा हुआ उस्सामान का मुल्यंकन करता है और आपको एक बिल देता है आप उसका भुक्तान करते हैं इस तरह का कारी पद्धति से यहां पर आप कुरह कर सकते हैं इसके लाव यह हैं कि सुपर बाजार आप उसमें पसंद करते हैं, चुनते हैं, काउंटर तक लाते हैं और घर ले जा सकते हैं खरिदने के बाद, भुगता के मूले अन्य भंडारों के तुलना में सामनेता उत्पाद के मूले कम होते हैं, क्योंकि यहां बिवने प्रगार के डिसकाउंट आफर भी रहते हैं, यह लाबों के गर बात करें, तो एक ही छत पर सारी वस्तुवें मिल जाती हैं, कम मूले पर मिलती हैं, जनरली आपके शहर में यह केंदरी इस्थान पर होते हैं, यानि कि वहाँ जहाँ असानी से आप पहुच सकते हैं, विस्तरत चैन यहां पे सेलक्षन करने के लिए आपके पास धेर सारे विकल्प होते हैं आप अपनी पसंद की और रेट की वस्तुएं खरीश सकते हैं ब्रहत इस्तर पर क्रे कर सकते हैं चुकि यह करते हैं और इस वजे से लार्ज स्किल की बच्चतें भी यहां तक पहुंच पहुंचती हैं और इस वजे से बहुत बारी वस्तुएं जो होती हैं वह सस्ते मूलियों पर मिल पाती हैं सुपरबजर की सिमा यहां कि यहां उधार की सुभधा नहीं है और व्यक्तिगत आकर्शन नहीं है अर्थात जो व्यापारी होता है वह अपने इच्छा अनुसार जब उसका ग्रहक आता है तो उसके साथ कुछ रिलेशन्सिप बिल्डिंग कर लेता है अच्छे से बाते करता है यहां उस तरह की सुभधा नहीं है आप अपनी पसंद से जाते हैं सावान स्वयम निकालते हैं और स्वयम जाकर की काउंटर पर आप सिर्फ बिलिंग करा ले जाती है चलिए एक और प्रकार है विक्रे मशीन का उसका भी हम अध्यन कर लेते हैं यह मशीन ऐसी इस्थानों पर लगाई जाती जहां प्रवेक्ति बड़ी मात्रा में गुजरते हैं मशीनों के अंदर कुछ वस्तों के पैकेट रख दी जाते हैं मशीन में एक छेद रहत में यह देखे जा सकते हैं इसके लाब यहाँ है कि 2400 घंटे वस्तों में अपलब रहती हैं ताजी पूर्ती मिलती है वजन और गुडवत्ता में कोई दिक्कत नहीं होती है प्रमापित होती हैं और विक्रेता की यहां जरूरत नहीं होती हानियों की अगर बात करें तो एक का उनसे कम या ज्यादा हुआ तो भी वह मशीन उसे नहीं लेगी नई मशीन आने से पुरानी को जो टेक्नालोजी की मशीन अप्रचलित हो जाती है उससे नुक्सान होता है और ग्रेता वस्तों को एक बार खरीदने के बाद वापस नहीं कर सकता है वस्तू निकालने के प्रक्रिया क्या है कि जो भी मशीन है आपको सबसे पहले जो भी मशीन में जो भी वस्तू में हैं उनका मूले आपको देखना होगा और उसके नीचे एक नंबर भी लिखा होगा मूले और नंबर दोनों आपको मशीन में नजर आते हैं उनका प्रयोग करके हम वस्तू क्रे कर सकते हैं दरसर करना यह होगा कि मानिए कि आपको एक पानी की बोतल चाहिए तो उसका मूल अगर 20 रुपए है तो आपको मशीन में 20 रुपए डालने हैं फिर उस पाद का दिया गया नंबर आपको दबाना है मशीन से वस्तू बाहर आ जाएगी और मशीन के भिन होने पर य दिया गया निर्देश होते हैं उनको भली भान पढ़ने के बाद आप आसानी से इसको आपरेट कर पाएंगे बात करते हैं एक नए टॉपिक की वस्तू और सेवा करकी जीस्टी की नियू कई वर्ष पहले रखी गई थी 2007 में सरकार ने 2010 से जीस्टी लगाने के लिए प्रस सस्तुत किया जा सका दिसंबर दोहुजार छोदो में फिर से इसे विद्हेक इस विद्हेक को संसद में पेश इसलिए बिभिन प्रगार के टेक्से जैसे की के अंदरे युत पास्षुलक यानि के एक साइस जूटी सेवा कर यानि की सर्विस टेक्स वैट यानि वैलू एड़ेट टेक्स मनुरंजन कर यानि इंटेटेंबंट टेक्स इन सभी को प्रतेक्ष करों में और वहां है जी एस् T S GST और IPSC सिजी संगे संगे सीजी सीबस्ति वनिए यानि आइज राजी वसूल करता है और IPSC जो होता है यह राजी और दोनожд irrational करते हैं अब विभिन्न करवों के बदले सिर्फ एकी कर देना है जिसका नामे जीस्टी उसके बाद वो दो हिस्सों में विभाजित होता है कुछ हिस्सा राजी सरकार के बाहर जाता और कुछ के अंदर के पास यह सब पहले से निर्धारित विधी से होगा जीस्टी का उद्धिश क्य एकल कर पद्धत को अपनाना और पूरे देश में वस्तूओं और सेवाहों के मूल्यों में समानता लाना है इसे से बिलासित्धा की वस्तूओं पर टैक्स जाता है बड़े स्थ पर भूब क..? वस्तुओं पर टैक्स जो है कम रेट से लगाया जाता है सरकार ने जीस्टी के इंतरगत बारा सो ग्यारा मतों को रखा हुआ है फिलहाल चार सलेब हैं एक है पांच परसेंट का बारा परसेंट का अठारा और अठाइस परसेंट का भारत में गर हम बात करें किन-किन वस्तु कोई टैक्स नहीं लगता है सेवाओं में होटल और लॉज जहां किराया एक हजार से कम है उन पर कोई भी जीस्टी नहीं लगेगा पांच परसेंट के स्लेब में आनी वाली वस्तों में क्रीम है दूद का पावडर है ब्रैंडड पनीर है कॉफी चाय पिज्जा ब्रेड र 12% कर वस्तों जिन पर लगती हैं वो कौन से हैं मक्षन पनीर घी सूखे मेवे आयरवेदिक दवाई दंत मंजन अगरवत्ती छाता सिलाई मशीन सेलफोन वगेरा सेवाएं बिना एसी के होटल कार एनुबंध बिजनस क्लास हवाई टिकेट वगेरा 18% जिन में लागू होता है रिफाइंड चीनी पेस्ट्री पेस्ट्री केक जैम सॉस सूप आइस क्रीम मिनरल वाटर टीसू लिफाफेस तील इतपाद मॉनिटर वगेरा सेवाएं एसी होटल टेली काम सेवाएं आई टी सेवाएं ब्रैंडेड कपड़े और बित्ती प्रोशिंग मशीन एटीम वगेरा एटीम मशीन से यहां इनका दात्पर है पांस सितारा होटल होटल सिनेमा दौड कलब सट्टे बाजी वगेरा यह सेवाएं जो 28% में आती हैं एक और टॉपिक है अंतरिक वैपार में कौन-कौन से प्रिलेख लगते हैं तो प्रोफार्म खरीते हैं तो लगभग वह में सारी चीजों के बाद कि वेकिन चार्ज लगने के बाद कितने का पड़ेगा तो एक प्रोफार्मा भीजक यानि कि एक तरह का एक पहले से एक मॉडल मॉडल भीजक यानि मॉडल इन्वाइस बना करके आपको देदिया जाता है कि आप 10 वस् प्रोफार्मा भीजक में होती हैं लॉरी रसीद क्या है जब माल सड़क परिवान से भेजा जाता है तो एक रसीद जिसे दिखा करके आप माल की डिलीवरी ले पाएंगे लॉरी रसीद है रेल्वे से भेज़े जाने की इस्थित में आपको जो रसीद रेल्वे अधिकारी कि और वी तtar से आपने यह दरसल सरय wrapped जारी करेगा जिसे आपने आल क्रके किया 1000 describes क्या लेकिन उसमें से 100 $ का माल ऐसा था जो क्तिंच की की अनुसार सही है है उसे वापस कर दिया तो ऐसी ऍस्थित में आप करेता के तो रपके look से हो रही होगी तो वह आपको क्रेडिट नोट चारी कर देगा फिलाल एक और टॉपिक है वाड़िज और उद्योग मंदल चेंबर आप कॉमर्स और इंडस्ट्री तो दरसल वाड़िज और उद्योग मंदल का गठन उनके सामान हित और लक्षों को बढ़ावा देने और उनकी रक्षा करने के लिए एक्षिक और गैर लावकारी संग्ठन है किसकी वाड़िज और उद्योग जगत की ऐसे भारती जैसे भारती इंडस्ट्री शौट में से सी आई आई बोलते हैं फेडरेशन आप इंडियन चैमर्स अब कॉमर्स और इंडस्ट्री एफ आई आई सी आई शौट में से फिक्की बोला जाता है इसकी इस्तापना का उद्देश क्या था ब्यापार वाड़िज और उद्योग की सुरक्षा ये किसी विशेस व्यापार या वाड़िजिक समदाय का प्रदिनित तो करते हैं पर तेकराज्य का अपना अलग वाड़िज मंडल होता है जैसे उत्तरप्रदेश वाड़िज मंडल पंजाब वाड़िज मंडल वगेरा इनकी विशेस्ता यहाँ है कि अंतरिक व्यापार को यह सऊजोग करते हैं तरकार के साथ नकी भूमिका और का है यातायात यमाल का नतर राजी गतिविदी राज में वहनों में पारिवर्न नीती वारी वारज में एक से दूसरे राजय के ले सड़कों सब्सक्राइब करते हैं और सरकार को समय समय पर संग्यान में उनके समस्याइं लाया करते हैं करप्रावधान यह संग सरकार के द्वारा जो भी कर समन्दी दीतियां होती हैं उनमें योगदान देते हैं निर्माड में और निर्माद के पस्चात उसमें समक्षा में भी नीतियों की समक्षा करने में भी योगदान देते हैं जैसे भी आप GST के रेट पड़ रहे थे तो क टकत पाता समनदेद बूद्म का बाजौड करण किरसी सामेदाइक जिसी संस्ताहों के साथ बाचित करके किरेशियी उत्पाथ की विक्रिव बड़बाने का कारी करना इन भारती वाइजी मंडल का रहे हैं संग करिश उत्पादों के विपड़न में भी यह तरह के संग है अद्धड मणल और चैने था हेले यह संग के लिए जिस रक्षा के लिए बीञार काuciones वो स्वार के साथ सब्सक्राइब करता है जो वर्हार और व्रांच से च्राइब इतनी अमों और नीतों के लिए मंडल को सुझाओ देता है गरहा के लिए हित के लिए सुरक्षा के लिए सारे कारी करता है जो अवशक हैं उत्पादन शुलक उत्पादन शुलक अवलागू नहीं होता है छोड़ दीजे आधार बूस नचना को बढ़ावा यहां बैपार के निर्बाद संचलन के लिए अधार बूस नचना जिसे परिवहन ब्वस्ता बंडारन ब्वस्ता यह सब ब्यापार को चाहिए होता है तो संग सरकार के जाथ परिवहन ब्वस्ता में भी हसायता किया करते हैं श्रम विधान यदि श्रम संतुष्ठ हो तो ब्यापार में लग तो उपरयुक्त प्रकार से आप कह सकते हैं कि वाड़ज और उद्योग मंडल बैपारियों के पक्षिमे कानून में संशोधन दता परिवर्थन करने के लिए उद्योग पतियों के बीच विवादूं के निप्टाने हे तो आचार संगिता निश्यत करने सिक्षा ततानूस अंधान के लिए विवसाई क्षेतर के लिए शोध के बारे में सदस्यों को सूचित करता है वाड़ज मंडल सदस्यों के बीच विचारों के विनिमय समरणों की विवस्था वगेरा करता है व्यपारिक मदें कुछ और टर्म आते हैं जिससे सुपुर्दग के होते हैं तब आपको उस प्रोड़क्ट की सुपुर्दगी यानि की डिलिवरी दे दी जाती है इसी को हम बोलते है कैसा डिलिवरी ऑनलाइन सिस्टम में और डाक से माल मगानी के सित्वें दोनों में यह एक जैसा होता है बीमा और भाड़ा जब आप विक्रेता जब माल को किसी को बेचता है तो वह उसके घर तक पहुंचाता है तो यहां पर यह देखा जाता है कि उसने जो विक्रे मूल लिया है क्या उसमें बीमा और भाड़ा शामिल है अगर ऐसा नहीं है तो यह से अलग से लिया जा सकता है अगर उसमें शामिल है तो यह विक्रेता ही वहन करेगा ठीक है इंशुरेंस और फेट समझत चुके हैं जहास तथा निशुलक या रेल तखान इसका मतलब यहाँ होता है कि जरो आपको बिकृता के दोर पर किसी को वस्तू बेचते हैं तो प्राइस में जो आपने मूल्य उसे बताया है क्या उसमें वह फ्री आन बोर्ड है इसका मतलब यह है कि अपने गोडाउन से ले कि सौने स्क्राइन के माल रद्वाने कुर्चा वर्ट उठाएगा उसके बाद में जहाज जो ने और इसमें गोड़न मूल्य उससे कहा जाता है ौने इस सी का जाता है लाकत भाड़ा जब होता है जब एक्राय मूल है तो यह सारे खर्चें विक्रता होन करता है क люд自己 कि कि लागत 20 रुपे है और 2 रुपे अपने लाब के विक्रिता जोड़ ले 2 रुपे बीमा के मैं थे लग BARे पिक्रिता ये लिखता है कि हमने जो भी दस्तावेज आपको बना के दे हैं या जो भी बस्तु में भेजी हैं अगर उसमें कोई भूल हो गई है कोई चूक हो गई है तो आप उसे हमारे संग्यान में लाएंगे और हम उसे जरूरी जो कारिवाई होगी वो करके उस गलती को ये भूल चूक माफिय दस्तावेज कह रहते हैं इसमें एरर और ओमिशन एक्सपेक्टेड यानि कि एरर और ओमिशन हो सकती हैं इसे के साथ ये चैप्टर पूरा होता है चैप्टर के बाद में अभ्यासी प्रश्न जो दिये गए होते हैं इन सभी को बहुत अच्छे से आ भार आप सभी का